नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Yojana online 4u पर। दोस्तों, अगर आपने भी anganwadi के तहत अप्लाई किया हुआ है तो यह जानकारी आपके लिए है। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि anganwadi के तहत कुछ ज़िलों की ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया काफ़ी दिन पहले ही समाप्त हो चुकी थी, लेकिन उन ज़िलों की अभी तक मेरिट लिस्ट नहीं आई है। क्यों नहीं आई है दोस्तों, वह भी हम आपको बता देते हैं। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि ईडब्ल्यूएस आरक्षण को लेकर हाईकोर्ट में याचिका दर्ज की गई है। दोस्तों, जो ईडब्ल्यूएस श्रेणी के व्यक्ति हैं उन्होंने 10% आरक्षण की मांग की थी। दोस्तों, यह फैसला हाईकोर्ट द्वारा सुना जाना था, जो कि क्लियर हो चुका है। 10% आरक्षण ईडब्ल्यूएस व्यक्तियों को मिल चुका है। अब दोस्तों, कुछ ज़िले ऐसे भी हैं जिनमें अब दोबारा से भर्ती कराई जा सकती है। अब वह कौन-कौन से ज़िले हैं उनके बारे में भी हम आपको बताएँगे, और जो 10% आरक्षण दिया गया है वह दोस्तों किस प्रकार से उनको इस 10% आरक्षण से छूट मिलेगी, यहाँ पर आपको संपूर्ण जानकारी मिलने वाली है। और जिनके कम अंक भी होंगे, जी हाँ दोस्तों, कुछ व्यक्तियों के कम अंक भी होंगे तो उनका भी सिलेक्शन अब हो जाएगा। किस प्रकार से किया जाएगा दोस्तों, वह भी हम आपको यहाँ पर विस्तार पूर्वक बताने जा रहे हैं। और रही आपकी मेरिट लिस्ट की बात, तो दोस्तों आपकी मेरिट लिस्ट में भी देरी की जा सकती है। तो दोस्तों हम इसके बारे में संपूर्ण डिटेल वाइज जानकारी वीडियो के माध्यम से बताने जा रहे हैं। अगर आपने भी anganwadi के तहत आवेदन किया हुआ है तो वीडियो को पूरा वॉच करिएगा, अंत तक जरूर देखिएगा। दोस्तों निवेदन यही करेंगे कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, वीडियो को लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए, और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। दोस्तों दोस्तों anganwadi केंद्रों में anganwadi वर्करों के रिक्त पदों पर भर्ती के लिए चयन प्रक्रिया चालू है। वहीं दोस्तों आपको बता दें कि इसका पूरे होने से पहले ही शासन ने 20 अक्टूबर 2021 को आदेश जारी कर दिए थे। दोस्तों यह आदेश 10% आरक्षण को लेकर किया गया था, यानी कि ईडब्ल्यूएस जो आर्थिक रूप से कमजोर व्यक्ति हैं उनको आरक्षण देने के लिए निर्देश जारी किए गए थे। दोस्तों यहाँ पर बताया गया है कि जो आपकी प्रक्रिया है, आवेदन की प्रक्रिया जो आपने की हुई है दोस्तों, वह उसमें अब चयन की प्रक्रिया भी शुरू हो चुकी है। जिन व्यक्तियों के अच्छे अंक होंगे उनका यहाँ पर दोस्तों सिलेक्शन किया जाएगा। हाल ही जिनको 10% का आरक्षण दिया जा रहा है उनको मेरिट लिस्ट में भारी छूट मिलने वाली है। वह किस प्रकार से दी जाएगी दोस्तों, वह भी हम आपको यहाँ पर बताने जा रहे हैं, तो वीडियो को पूरा आवाज़ करिएगा। दोस्तों, इस आदेश के बाद चयन प्रक्रिया बाधित हो गई है, क्योंकि भर्ती प्रक्रिया के दौरान ईडब्ल्यूएस आरक्षण लागू करने के संबंध में कोई मार्गदर्शन नहीं दिया गया था। यानी दोस्तों, जैसे कि आप सभी जानते हैं, जब anganwadi bharti शुरू की गई थी तो दोस्तों जो भी आपका विज्ञापन जारी किया गया था उसमें ईडब्ल्यूएस आरक्षण को लेकर कोई भी डिटेल नहीं दी गई थी, कोई भी नाम नहीं दिया गया था। तो दोस्तों, जैसे कि अब यहाँ पर लागू की जा रही है तो इसमें कठिनाई हो सकती है, कुछ व्यक्तियों को यहाँ पर इसको झेलना पड़ सकता है और दोस्तों कुछ व्यक्तियों के लिए यह एक बड़ी खुशखबरी भी है। साथ दोस्तों, भर्ती के लिए जारी विज्ञापन में भी इस 10% ईडब्ल्यूएस आरक्षण के बारे में कोई निर्देश नहीं दिया गया था। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि जब आपका विज्ञापन जारी किया गया था, उस विज्ञापन में भी 10% ईडब्ल्यूएस आरक्षण के बारे में कोई भी जानकारी नहीं दी गई थी। अब दोस्तों, कुछ व्यक्ति ऐसे हैं कि जिनको यहाँ पर झटका लगने वाला है और कुछ व्यक्तियों को यहाँ पर बड़ा ही लाभ मिलने वाला है। जो ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से हैं दोस्तों, जो ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से हैं उनको 10% आरक्षण मिलेगा। इनके दोस्तों जो उनकी मेरिट होगी उनमें उनको 10% का लाभ मिलने वाला है। भले ही उनके अंक कम हों दोस्तों, उनको 10% की छूट दी जाएगी और उनका सिलेक्शन यहाँ पर किया जाएगा। अगर आप भी ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से हैं तो दोस्तों आपको भी यह 10% का लाभ मेरिट लिस्ट में मिलने जा रहा है। अगर आपके कम अंक भी हैं तब भी आप इसमें सेलेक्ट किए जा सकते हैं। वही दोस्तों, आगे जानकारी दी गई है, लिहाजा अधिकारी अपने उच्च अधिकारियों से मार्गदर्शन लेने में जुटे हुए हैं। यानी दोस्तों, जो अधिकारी है वह उच्च अधिकारियों से मार्गदर्शन ले रहे हैं कि इसके बारे में क्या किया जाए और किस प्रकार से इनकी अब मेरिट लिस्ट बनाई जाए। क्योंकि दोस्तों अब मेरिट लिस्ट बनाने में भी देरी की जाएगी, क्योंकि जो ईडब्ल्यूएस वाले व्यक्ति हैं उनको यहाँ पर 10% आरक्षण देने के बाद उनकी मेरिट लिस्ट बनाई जाएगी, यानी कि 10% उनको छूट इसमें दी जाएगी, जिससे चयन प्रक्रिया दोस्तों कुछ समय के लिए प्रभावित हो सकती है। यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पर बताया गया कि कुछ देरी यहाँ पर की जा सकती है चयन मेरिट लिस्ट में आने में। दोस्तों उसके लिए आप धैर्य बनाए रखें और जिला कार्यक्रम अधिकारी एस के श्रीवास्तव ने बताया कि आरक्षण के दोस्तों आरक्षण के आर्थिक रूप से जो कमज़ोर व्यक्ति हैं, चयन प्रक्रिया में 10 प्रतिशत आरक्षण का लाभ दिया जाएगा। जैसे कि हमने आपको बताया था कि जैसे आपकी मेरिट लिस्ट बनाई जाएगी तो उसमें 10 प्रतिशत का आरक्षण उनको दिया जाएगा। मान लीजिए अगर आपसे 50 अंक मांगे गए हैं, यानी कि 50 अंकों पर आपका सिलेक्शन है जो अदर कैटेगरी के हैं और उसमें ई डब्ल्यू एस कैटेगरी भी है, तो दोस्तों 50 अंकों में से 10 प्रतिशत का उनको लाभ मिलेगा। इनके दोस्तों उनको 40 ही अंक चाहिए होंगे सिलेक्ट होने के लिए और जो बाकी की कैटेगरी है उनको 50 अंक चाहिए होंगे। तो जो ई डब्ल्यू एस वाले व्यक्ति होंगे उनको यहाँ पर भारी लाभ मिलने जा रहा है। साथ ही दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दें, अब भी कुछ ज़िले ऐसे हैं जिनमें ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया शुरू नहीं की गई है। दोस्तों अगर आप भी ऐसे ज़िले से हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स में जाकर ज़रूर बताइएगा। साथ ही दोस्तों आपको बता दें कि जो आपकी चयन की प्रक्रिया है वह किस फॉर्मूले के साथ अपनाई गई है उसके बारे में भी हम आपको जानकारी दे देते हैं। दोस्तों जो भी आपके अंक होंगे आपके अंकों को 10 से विभाजित किया जाएगा और दोस्तों जो भी आपकी यहाँ पर परसेंटेज होगी वही आपकी मेरिट लिस्ट होगी। शायद दोस्तों कुछ ज़िले ऐसे हैं जिनमें दोबारा से भर्ती कराई जा सकती है, जैसे कि आपका लखीमपुर खीरी। क्योंकि दोस्तों जो लखीमपुर खीरी है उसमें ही यह जो नोटिफिकेशन है जारी किया गया है। जो आरक्षण की बात चल रही है दोस्तों लखीमपुर ज़िले के लिए ही यह जानकारी दी गई है। और दोस्तों जो बाकी के ज़िले हैं उनके बारे में भी आपको जानकारी दी जाएगी। दोस्तों अगर आपके ज़िले में भी कोई ऐसा नोटिफिकेशन जारी किया है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में जाकर ज़रूर बताइएगा। सही दोस्तों जैसे कि आपके ज़िले हैं तो उनमें दोबारा से ज़िले में ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया शुरू की जा सकती है। अब दोस्तों वह ज़िले कौन-कौन से हैं उनके बारे में भी हम आपको जानकारी दे देते हैं। नंबर एक आपका दोस्तों यहाँ पर लखीमपुर खीरी। दोस्तों लखीमपुर खीरी में नेक्स्ट जिला आपका दिया गया है अयोध्या। दोस्तों अयोध्या ज़िले में भी आपकी जो ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया है वह दोबारा से शुरू की जा सकती है। वहीं दोस्तों आपका यहाँ पर जो नेक्स्ट जिला है वह श्रावस्ती है। दोस्तों श्रावस्ती में भी आपकी जो ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया है वह शुरू हो सकती है। यानी दोस्तों यहाँ पर कुछ ज़िले ऐसे हैं जिनमें काफ़ी जो ई डब्ल्यू एस के व्यक्ति है वह शामिल हैं। तो दोस्तों उन ज़िलों में दोबारा से भर्ती आपकी कराई जा सकती है। अब दोस्तों बात आती है आपकी मेरिट लिस्ट की कि आपकी मेरिट लिस्ट कब आ सकती है। तो दोस्तों जो आपकी मेरिट लिस्ट है वह नवंबर माह में ही आना प्रारंभ हो जाएगी। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि कुछ ज़िलों की ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया समाप्त हुए करीब चार से पाँच महीने बीत चुके हैं। दोस्तों, उन ज़िलों की मेरिट लिस्ट आप नवंबर माह में ही देख पाएंगे। दोस्तों, अगर anganwadi के तहत आपका कोई भी सवाल है और आप कोई सवाल करना चाहते हैं तो आप सवाल कर सकते हैं। आपके प्रत्येक सवाल का जवाब दिया जाएगा। और आपसे हम निवेदन करेंगे कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, वीडियो को लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कर दीजिए और अगर आप चैनल पर पहली बार आई हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। दोस्तों, इस चैनल के माध्यम से भर्ती से रिलेटेड और दोस्तों योजनाओं से रिलेटेड जानकारी आपको दी जाती है। चाहे सरकार द्वारा कोई भी भर्ती निकाली जाती है या फिर कोई भी योजना निकाली जाती है तो उसके लिए दोस्तों आपको सबसे पहले इस चैनल के माध्यम से जानकारी दी जाती है। तो दोस्तों, अब चाहेंगे आपसे इजाज़त, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।